जी यहां दोस्तों, आज हम लोग पढ़ेंगे जारखन में लोह एस्क धरवाड करम के चट्टानों में पाई जाती है इसके बाद जारखन में सरवाधिक हेमाटाईट कोटी का लोह एसक पाया जाता है किस कोटी का तो हेमाटाईट कोज गए बहुत इंपोर्टेंट है का सरवाधिक लो अयस्क वाला जीला तो हम लोगों को मारना पस्टिमी सिंभूम जी अहां पस्टिमी सिंभूम में ही सबसे अधिक लो अयस्क पाया जाता है लो अयस्क में जहारखन का तीसरा स्थान है भंडारन के दिरिश्टी से नोवा मुंडि खान जो पस्टिमी सिंभू में हैं एसिया की सबसे बड़ी लोहे की खान है उत्पादन की दिरिष्टी से जहारखन का दूसरा अस्थान है अईने परमुख जीलों में आते हैं पलामू हजारी बाग संथाल परगनाव। लोहे की परमुख खान है जो नाम देख रहे हैं बहुत ही इंपोर्टेंट है इसमें से एक कोस्चिन आता है तो नोवा मुंडी देख लिजे गोर करके गुवा पनसारी बुरू बादाम पढ़ा बादाम पहाड जामदा ये सबी लोहे की परमुख खानों के नाम है देश के क पूल बंडार का 37% जारखन में पा जाता है भारत के यानि कि भारत के में जितना भी लोहे के उसका 37%